हालो विवर्स मैं एश्टो सर्षे सुरेंद्र राय स्वागत करता हूँ आपको अपने चैनल में और उमीद करता हूँ कि आप बहुत ही बढ़िया होगे मित्रों 2023 अब दूर नहीं है इसलिए मैं नव वर्स की आपको हार्दिक सुखकाम नहीं देता हूँ और इस वर से यही प्रात्ना करता हूँ कि आपका नए वर्स मंगल मैं हो दोजार तेस कैसा रहेगा धनू लगन वालों के लिए धनू रासी वालों के लिए कैसा रहेगा उनका हेल्थ, कैसा रहेगा उनका वेल्थ, ग्रोथ, कैरियर इन सारी चीजों पर आज हम विशेश चर्चा करेंगे लेकिन एक रिक्वेस्ट आप से हम जरूर करेंगे कि जदी आप मेरे चैनल पर नए हैं तो क्रिप्या सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को भी दबाना मत बूले ताकि मेरे नए वीडियो की जनकारी आपको होती रहे मेरा जो वार्शिक फल है वहलगन और रासी दोनों पर आधारित है आप इसे नमाक्षर के नुसार भी देख सकते हैं 2023 में कुछ खास ग्रहों का रासी परिवर्तन होने जा रहा है जिन में कि सनी हैं, राहू हैं, केतू हैं, बिरस्पती हैं खास करके वार्शिक फला देश में इन ही ग्रहों पर ज्यादा ध्यान दिया जाता है बाकी सारे ग्रहों का भी प्रब्和वाव पढ़ता है लेकिन इनका जो प्रभाव होता है वो लंबी अधी के लिए पढ़ता है कि एक ही रासी में लंबे समय तक रहते हैं बाकी सारे ग्रोहों का प्रभाव छणिक होता है अता उनकी में जनकारी आपको समय समय पर देता रहूंगा अब आईए देखते हैं कि 2023 में क्या होने वाला है धनु रासी वालों के साथ धनु लगन वालों के साथ धनु रासी के स्वामी होते हैं बिरस्पति साल का जीमी प्रारंब हो रहा है यानि 17 जनवरी 2023 को ही सनी अपनी रासी परिवर्तन कर रहे हैं ये आपको मकर रासी से निकल कर कुम्भ रासी में जा रहे हैं सबसे बड़ी खुसखबरी की बात आपके लिए यह है कि जो आप साधसाथ साल से सनी की साधसाती से परसांधे उससे आप 17 जनवरी को पूरी तरह से मुक्थ हो जाएगा सनी की साड़ साती खत्म हो जाएगी अब कोई आपको चिंता नहीं है सनी से रिलेटेड ब्योधान के बारे में अब सनी जो भी करेंगे आपके लिए बढ़िया करेंगे बहुत ही बढ़िया करेंगे इसलिए कि तरतिय भाव सनी का एक तरह का बहुत सपोटेबूल भाव है उसमें ये थोड़ी बहुत आपको संहर्स देंगे परिश्रम देंगे लेकिन परिश्रम का अच्छा फ़ल अता भाई बानों से भी सम्मंद आपके बहुत ही मधुरू बने रहेंगे। अब इनकी दृष्टी क्या करेगी इसके बारे में आईए हम चाचा करते हैं तो इनका जो तृतिये दृष्टी है ओ आपके जा रही है पंचम भाव में पंचम भाव में हलांकि पहले से राहू बैठे हुए हैं और वहाँ पर ये मेश रासी है और मेश रासी सनी के लिए नीच के हो जाते हैं अता पंचम भाव से बहुत अच्छा रिजल्ट उमीद करने की आसा मत किजिएगा हो सकता है कि जो लोग विद्यार्थी हों उनके सिख्छा में कोई बेवधान भी आ सकता है बाकी पुत्र संतान के तरफ से थोड़ा सा आपको चिंता बनाये रखेंगे ये सनी इनका जो सब्तम द्रिष्टी है और जा रहा है नौम भाव पर नौम भाव भाग्य का होता है अता भाग संब्दिवी और चने आपको देखने को मिलेगी आसानी से जो काम हो जाना चाहिए वो काम आपको आसानी से नहीं होगी थोड़ा बहुत उसके लिए आपको संघर्ष करना पड़ेगा अब इनकी जो दसंद्रिष्टी है वो 12 भाव पर जा रहे है अतक खर्च भाव पर देख रहे हैं इसके खर्च आपका कम हो जाएगा अब आईए हम विरस्पती के बारे में चर्चा करते हैं विरस्पती आपके साल के प्रारम से ही चतुर्थ भाव में बैठे रहेंगे लेकिन ये पूरी साल वहाँ पर नहीं रहेंगे ये 21 अप्रील 2030 को ये भी अपनी रासी परिवर्तन कर देंगे लेकिन मैं जो अभी फल आदेश कर रहा हूं ये कई साप्रील से पहले पहले के बारे में बता रहा हूं तो चतुर्थ भाव में हलाकि केंदर में बैठे हुए हैं विरस्पती साल रासी के होकर बैठे हुए हैं बहुत ही अच्छा फल देने के अकोसिस करेंगे लेकिन चुकी बगल में सनी आ जा रहा हैं एक तरफ सनी और एक तरफ राहू के हो जाने के कारण ब्रस्पती पाप करतरी योग के प्रभाव में फंस जा रहा है अतो जो फल इनको वहां करना चाहिए वो पून रूप से फल की प्राप्ति ये नहीं करा पाएंगे लेकिन इनकी जो द्रिष्टियां होगी वो द्रिष्टी सुभ होगी एक द्रिष्टी आपके जा रही है अर्ष्ठम भाव पर अर्ष्ठम भाव आयू का है अतो आयू के बारे में आपको चिंता करने के ज़़रत नहीं है स्वास्त आपका बिल्कुल ठेक रहेगा एक दृष्टी जा रहे ही आपके दसंभाव पर दसंभाव कैरियर का भाव होता है तो कैरियर से समंधित जितने भी आपकी संभाव ना है वो निशित तोर पर पूरी हो जाएगी कोई परमोशन उगराँ आप चाहते हैं तो आपको परमोशन भी मिलेगी और एक द्रिष्टी इनकी जा रही है नौम द्रिष्टी वह द्वादस भाव पर जा रही है सनिक की भी वहाँ संजुक द्रिष्टी अभी पढ़ रही है अतक खर्च समानांतर बने रहेंगे खर्च में कोई ना बढ़ावा होगा ना आपका कमी होगा अब 21 अप्रेल के बाद विरस्पति जब अपनी रासी परिवर्तन करेंगे ये मिन रासी से निकल कर मेस रासी में चले जाएंगे मेस रासी में पहले से वहाँ राहू बैठे हुए हैं दुरुभाग्यवस वहाँ भी गुरु चंडाल योग लग जा रहा है वहाँ भी ये कोशिस पूरी करेंगे कि अच्छे फल को हम दें कि पंचम भाव विरस्पति के लिए बहुत ही बढ़िया भाव लेकिन राहू के चलते उतना अच्छा फल आपको नहीं दे पाएंगे लेकिन फिर भी जो विद्यार्थी हैं विद्या से जुड़े हुए हैं तो अब ये सम्मावना बन सकती है कि जदी वे कोई कमप्टिटिव इक्जाम अगरा निकालना चाहें तो आसानी से निकाल सकते लेकिन इनकी द्रिष्टिया आपके लिए बहुत ही ज़्यादा लाव प्रद होगी एक द्रिष्टि आपके भाग भाव पर जा रही थी सनी के चलते जो आपका भाग थोड़ा सा रुक रुक कर चल रहा था अब बहुत ही आपके लिए सपोटेबूल हो जाएगा भाग पर एकई सप्रील के बाद आपका लाब अत्ति उत्तम हो जाएगा और अंतिमिन की जो नौम द्रिष्टी है वह जारी आपके लगन के ऊपर लगन पर ग्रहस्पत्ति के द्रिष्टी जाना बहुत ही सुभ है यह आपके परतिष्ठा को बनाए रखेंगे हो सकता है आपका ने आपका जो पापकरतरी योग चतुर्त भाव पे लग रहा था वह खत्म हो जाएगा पंचम भाव में जो बिरहस्पति और राहू के बैटने के कारण जो गुरु चंडाल योग लग जा रहा था वह भी खत्म हो जाएगा अब बिरहस्पति पूरी फोर्स में आ जाएंगे पूरी टाकत में आ जाएंगे अतब बिरहस्पति का पंचम भाव में बैठना पूरे साल के लिए आपको बहुत बढ़िया हो जाएगा यह आपके भाग को भी प्रवल करेंगे आपके प्रस्णालिटी को भी प्रवल करेंगे और आपका जो पंचम भाव है विद्या का है पुत्र का है संतान का है इन सबों में काफी आपको याफा देखने को मिलेगा और सारी मोनोकामनाएं साल के अंत होते होते तक आपकी पूरी होने की पूरी संभावना है तो मित्रों ये रहा 2023 का एक संचिप्त विवरन जदी आप विश्तित जनकारी चाहते हैं तो आप कंसल्ट करके मेरे वाट्सप नंबर पर वाट्सप करके आप विशेश जनकारी ले सकते हैं आज के लिए इतना ही जदी मेरा कॉंटेंट अच्छा लगे वीडियो अच्छा लगे तो किर्पिया लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले नमस्कर